कास्ट सेंसस को लेकर जितना बवाल खड़ा किया, उस डेटा का करना क्या है, फिर आगे क्या, ये ये नहीं पता, कोई रोड मैप नहीं है, यूँ ही लड़े जा रहे हैं।
उनको प, उनको नहीं पता नहीं पता नहीं पता। मैंने जैसे एक एक बार आपने मेरी प्रेस रिलीज कभी देखी हो तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रेस रिलीज में मुद्दा लिखता हूँ, उसकी आलोचना करता हूँ और क्या होना चाहिए उसके बारे में एक Congress पार्टी में आप बोलो बेरोजगारी की कोई बात आपसे पूछे तो बोले अच्छा बहुत बड़ी बेरोजगारी है ना, सरकार को क्या करना चाहिए बताओ, पता ही नहीं।
सोल्यूशन।
आप बोलो बहुत बहुत ज़्यादा समस्या है ना ये,
ये बात आपने अपने मित्र सुप्रिया श्रीनेत को या बाकी और बाकी और प्रवक्ताओं को आपने कभी बोली कि इस डेटा का हम करेंगे क्या?
मैं क्या मैं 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 क्या मैं क्यों उन, उनके नाम लूं? वो वो मैं तो मीनाक्षी जी मीनाक्षी जी आपका बड़ा भाई प्रोफेसर gourav vallabh तो 40-41 प्रतिशत वोट लेके आया, मैं साढ़े पाँच प्रतिशत लाने वाले से क्यों बात करूं और क्यों ज्ञान दूं?
कास्ट सेंसस वाली बात तो आपके आपकी Congress पार्टी में रहते हुए हुई ना। लेकिन आपने पार्टी में ये तो बोला होगा कि हम कास्ट सेंसस की बात तो कर रहे हैं, लेकिन इस डेटा का करेंगे क्या?
हाँ ये बोला ये बोला ये बोला बोला और मैंने कहा हाँ आप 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 मेरी बात पे यकीन ही मत करो ना।
मैं फिर पूछूँगी किससे बोला तो आप जवाब नहीं देंगे। हाँ,
कोई भी Congress का आए कास्ट सेंसस पे आ जाए तो उससे पूछना साहब इसका क्या डाटा तो कलेक्ट करोगे और उस डाटा का नीति निर्माण में क्या यूज करोगे, ये दो सवाल पूछना। वो इधर उधर देखने लगेंगे, क्योंकि यही तो प्रॉब्लम है। आप मुद्दा कोई चुनते हो तो उसकी तैयारी करनी पड़ेगी ना। आप कहते हो कि वे अरे मैं क्या तैयारी, मेरी तैयारी का उपयोग करने के लिए भी तो दिमाग चाहिए।
तो आप तैयारी करके देते ना उन्हें।
अब मीनाक्षी जी अपने एक एक कहावत है,
आप क्या कह रहे हैं, बैंक्रप्सी है क्या? आप कह रहे हैं कि क्या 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 थॉट प्रोसेस में बैंक्रप्सी है?
एक एक कहावत है कि सुतोड़ा ने तो कोई जगा सके, पर जो सोनारी एक्टिंग करे उन्हें तो भगवान भी नहीं जगा सके। जो सोया हुआ है उसको तो जगाया जा सकता है, पर जो सोने की एक्टिंग कर रहा है उसको तो ईश्वर भी नहीं जगा सकते, क्योंकि वो तो एक्टिंग कर रहा है। जो ना समझ है उसको समझदार बनाया जा सकता है, पर जो ना समझ अपने आप को समझदार मानता हो उसको कौन समझाएगा? ये प्रॉब्लम है।
मैं तो ये सोच रही हूँ गौरव गौरव जी कि जब आप पार्टी में थे तो debate के टॉपिक कैसे आते थे, या हमें किस इशू पे बात करना है, इस इशू पे लाइन एंड लेंथ क्या होती थी? कुछ तो ब्रीफ दिया जाता होगा ना, या वो ब्रीफ भी प्रवक्ताओं को अपनी पे छोड़ दिया जाता था कि तुम खुद सोच लो?
देखो मैं तो मैं तो मेरे ब्रीफ खुद बनाता था, हाँ। मेरे को कभी मैंने किसी से मांगा नहीं ना, कोई मेरे को मेरी जानकारी में ऐसा कोई सिस्टम भी नहीं था। अब पिछले चार महीने में <coughs> बन गया हो, <coughs> मैं चार महीने पुरानी बातें बता रहा हूँ, चार महीने में कोई बन गया हो तो मुझे पता नहीं, पर मैं तो मेरी तैयारी अपना पेपर खुद तैयार कर, आप जानते हो कि मैं बिना रिसर्च के अपने, आज भी मैं रास्ते में आ रहा था तो यही सोच के आ रहा था कि मीनाक्षी जी क्या क्या सवाल पूछेगी। मैं अपने एफ ए क्यूज बनाता हूँ, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, और उसका उत्तर तैयार करके लाता हूँ। अस्सी प्रतिशत एफ ए क्यूज में ही से ही सवाल आते हैं, बीस प्रतिशत आप सरप्राइज कर देती हो, तो जो आता है बोल देते हैं, नहीं आता है तो कहता हूँ मेरे को ज्ञान नहीं। तो
नहीं तो पा, पार्टी आ, मतलब कैसे लाइन एंड लेंथ कैसे तय करती है? क्या राहुल गांधी कभी मीटिंग ऐसे लेते हैं कि आप इस विषय पर इस तरह से बात करें? या हाँ बाकी बाकी
मेरे साथ तो नहीं हुई, औरों के साथ और प्रवक्ताओं के साथ उन्होंने पर्सनली की हो तो मुझे पता नहीं।
ये तो गाइडेंस कैसे आती है? ये जो हाई कमांड हाई कमांड वाला जो बात होती है ना कि there is a high command in the party.
मैं तो मेरे से देखो काफ़ी लोग, मैं आपको एक और एक पॉजिटिव पक्ष बता रहा हूँ, बहुत क्रिटिसिज्म हो गया। पॉजिटिव पक्ष है कि मेरे से कभी भी किसी ने टर्म्स डिक्टेट करने की ज़रूरत नहीं करी।
चलिए कम से कम आपने ये तो कहा कि डेमोक्रेसी है।
हाँ, मैं मेरे से, मैं सिर्फ मेरी बात कर रहा हूँ, औरों की वेदना अलग हो सकती है।
अच्छा,
मेरे को कोई इस तरह की समस्या नहीं थी, क्योंकि उनको पता था ये कमिटेड सिपाही है, ये मेरे ऊपर स्टाम्प था कि मैं कमिटेड आदमी हूँ। क्योंकि मैंने जब पार्टी ज्वाइन करी तो बयालीस पार्टी सांसदों वाली पार्टी ज्वाइन करी, तो उनको पता था कि ये अपना प्रोफाइल लेके मैं इंडिया में one of the youngest professor बनाऊं, यंगेस्ट बत्तीस साल की उम्र में प्रोफेसर, फुल प्रोफेसर बनाऊं। मीनाक्षी जी
अच्छी भली आपकी नौकरी चल रही थी।
छोड़िए, अभी वो आप छेड़ेंगे तो मेरे को और दुख होगा, इसलिए उसको मत छेड़िए।
हाँ,
पर मैं आपको ये कह रहा हूँ कि मेरे को डिक्टेट नहीं करते थे, मैं अपने खुद बना के ले जाता था। मेरे ऊपर कमिटेड सोल्जर का स्टाम्प था, पर मैं अपनी बात कहता था कि ये सनातन पे बागी नहीं हुआ, मैं तो वहीं खड़ा हूं, कांग्रेस चली गई वहां से।
आप तो बागी हो गए अब।
मैं तो आज भी कह रहा हूं कलयुग का सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी केजरीवाल है, कांग्रेस नहीं बोल सकती। मैं तो आज भी कह रहा हूं सनातन विरोध को नहीं सहा जाएगा। कांग्रेस सोचती अगर बोला तो डीएमके नाराज हो जाएगी, अलायंस टूट जाएगा।
नहीं, लेकिन कांग्रेस पार्टी तो हमेशा से ये कहती आई है ना कि बीजेपी राम के नाम का व्यापार करती है। जयराम रमेश जी का मैंने वर्जन सुना, उन्होंने बयान दिया वो राम का व्यापार करती है।
मैंने मैं आपको बत, मैं आप मैं आपको बताऊं,
तो आप इस आइडियोलॉजी के साथ कैसे एसोसिएट कर गए?
नहीं, मैंने मैंने जब राम मंदिर पे सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया, मैं उस समय ड्राफ्ट बनाने में अपना योगदान देता था। उस समय मैंने उस चीज़ का स्वागत किया कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का हम स्वागत करते हैं, कांग्रेस का ऑफिशियल बयान था। और अब आप जब सुप्रीम कोर्ट के बनने का स्वागत करते हो राम जी के मंदिर का, और प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाते हो, भाई मैं तो पाप रो भागी नहीं बनूं। आपने तो मैं जिको पाप करियो ज कोनी, मैं उन वास्ते क्यों जाऊं दंड? भगवान मने दंड क्यों दे? हमारी तो अटूट आस्था है भगवान में।
I had a firm belief on God और प्रभु श्री राम को मैं पहले भी देश की अंतरात्मा मानता था, आज भी मानता हूं, आगे भी मानता रहूंगा। मैं तो वहीं खड़ा हूं। कांग्रेस पार्टी जो एलपीजी की बात करती थी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, आज कांग्रेस पार्टी वेल्थ क्रिएटर को गाली देती है। और आपको जान के अचंभा होगा, ये सारे वेल्थ क्रिएटर्स लिबरलाइजेशन के बाद बने। जो ओपनिंग अप ऑफ इकोनॉमी हुई है उसके बाद ये वेल्थ क्रिएटर्स बने। कांग्रेस पार्टी को तो इस पे गर्व होना चाहिए, गालियां नहीं देनी चाहिए।
नहीं, इसकी सबसे बड़ी मिसाल और सबसे बड़ा बयान तो आपकी अदालत का शो है, जब रजत जी के सवाल पर अडानी ने खुद ने कहा था कि वो कांग्रेस पार्टी का शासनकाल था।
और दूसरा एक और आपको एक विचित्र काम बताता हूं। यहाँ पे सुबह ढाई बजे एआईसीसी दफ्तर से अडानी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। कितनी बजे?
ढाई बजे।
शाम को पाँच बजे जयपुर में राजस्थान के तत्कालीन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी अडानी का रेड कारपेट वेलकम कर रहे हैं। अगले दिन सुबह ग्यारह बजे छत्तीसगढ़ के तत्कालीन मुख्यमंत्री बघेल साहब रेड कारपेट का स्वागत कर रहे हैं। उसके अगले दिन सुबह तेलंगाना के रेवंत रेड्डी जी मुख्यमंत्री जी उनका हाथ जोड़ के स्वागत कर रहे हैं। अब आप बताओ कि इसको दिशाहीनता नहीं कहेंगे तो व्हाट इज दिस? यहां पे आप गालियां दो, आपकी स्टेट यूनिट कह रही ये तो सबसे बेस्ट आदमी है। और मैं इन सभी मुख्यमंत्रियों को सही मानता हूं मीनाक्षी जी, क्योंकि उनको अपने स्टेट में निवेश चाहिए, रोजगार चाहिए, डेवलपमेंट चाहिए। तो अगर वेल्थ क्रिएटर का स्वागत नहीं करेंगे तो निवेश कौन करेगा? मैं यहां वालों को गलत मान रहा हूं, पर आपकी यूनिटी ऑफ कमांड ही नहीं है। अब आप भेज देते हो प्रवक्ता को कि जाओ आज अडानी को, मेरी बात सुनो,
ये ये जो अडानी अंबानी की ये जो बात चल रही है, ये अडानी वाली कहानी शुरू कहाँ से हुई थी?
ये राफेल तक तो अंबानी की कहानी चलती रही, फिर अंबानी को राफेल में क्लीन चिट मिल गई सुप्रीम कोर्ट से, तो कांग्रेस पार्टी को 2019 का नतीजा भी देख लिया, नया कुछ चाहिए था, तो भाई अडानी का प्रधानमंत्री के साथ फोटोएं मिल गई, तो अब अडानी को पकड़ो।
नया पिंचिंग बैग चाहिए था।
फिर फिर फोटोएं अगर निकालें तो फोटोएं तो इन मुख्यमंत्रियों के साथ भी थी, इन मुख्यमंत्रियों को दो गालियां दो ना, फोटो तो उनके साथ भी है ना। और यहाँ तो फिर भी ऐसे बैठे हुए फोटो है, वहां पे फोटो तो मुख्यमंत्री ऐसे कर रहा है, तो दो गालियां।
तो मेरे मेरे ना तो सनातन के विरोध की बातें मैं कर सकता हूँ, ना राम मंदिर के विरोध की बातें मैं कर सकता हूँ, ना राम जी को गालियाँ दे सकता हूँ, ना वेल्थ क्रिएटर्स को गालियाँ दे सकता हूँ, ना पीवी नरसिम्हा राव की नीतियों को गाली दे सकता हूँ, ना प्रधानमंत्री के ऊपर व्यक्तिगत माँ और पिता की गाली दे सकता हूँ। हमारे कई प्रवक्ता उनको उनकी पिता की गाली बोलते हैं।
नहीं नहीं, बहुत बहुत तरीके की ऊंची बातें भी होती हैं, मैं मैं उस पर नहीं जा रही, लेकिन जब आ, मैं कांग्रेस पार्टी की स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग समझने की कोशिश कर रही हूँ, कहाँ से टॉपिक डिसाइड हो रहा है, कैसे उसके ऊपर आगे बढ़ा जाएगा, लीड कैसे ली जाएगी, ये कैसे तय हो रहा है?
ये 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 अगर कोई बता दे, हाँ। कोई बता दे तो मैं वो जीवन भर कहे वो मानू सही है, किसी को नहीं पता।
सत्तर साल पुरानी पार्टी चल रही है और पार्टी में कौन क्या दिशा दे रहा है नहीं पता है।
मुझे ये नहीं पता, ये नहीं पता, नहीं पता। यही तो मेरी लड़ाई थी। जब मैं मैंने एक बात अपना एक लाइन लिखी थी पत्र में, आपने पढ़ी होगी कि आप एक दिन तो कास्ट सेंसस की बात करते हो, दूसरे दिन कुछ और बात करते हो, इससे भ्रामक संदेश जाता है, क्योंकि सब लोग अपने अपने एजेंडा सेट कर रहे हैं। और ये जो तीन लोगों का नाम लिया मैंने, जिनके बारे में बताया, एक मॉनिटर चुनाव नहीं लड़ सकता, दूसरा जो यूपी बिहार में कंफ्यूजन में चल रहा है और यूपी के टिकट दे रहा है, और तीसरा जो तीस साल से मैनिफेस्टो बना रहा है, ये सब तीनों अलग अलग बातें करते हैं अलग अलग दिशा में।
जी जी। हम्म हम्म।
मुझे तो, मैं आपको सच बताऊं, मैंने जब कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की थी तो मेरे मन में एक एक महत्वाकांक्षा थी कि मैं देश के में अपना कंट्रीब्यूशन देश की सबसे पुरानी पॉलिटिकल पार्टी के माध्यम से नीतियां बना के दूंगा।